Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today computer. Computer के सामान्य ज्ञान को आज हम लोग जानेंगे। यहाँ से जितने भी क्वेश्चंस होंगे ये सभी वन लाइनर क्वेश्चंस होंगे। ये ना केवल kvs, ठीक है, इसके साथ साथ nvs, इसके साथ साथ जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हम लोग पहले क्वेश्चन को जानें। एक पिको सेकेंड किसके बराबर होता है? तो टेन ट्वेल्व सेकेंड के, यानी एक पिको सेकेंड किसके बराबर होता है? तो आप बेशक कह सकते हैं टेन ट्वेल्व सेकेंड के। इंटीग्रेटेड सर्किट यानी आईसी युक्त प्रथम कंप्यूटर का निर्माण किसने किया? तो जीन एमडेल ने। यानी आईसी का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्विस, ओके। तो प्रथम कंप्यूटर का निर्माण करने का श्रेय जाता है जीन एमडेल जी को। एक निबल का मान कितना होता है? तो चार बीट। एक निबल कितना होता है? तो ये चार बीट होता है, ओके। एक निबल कितना होता है? चार बीट का होता है। आप आगे क्वेश्चन को जानें। सिंक्लेयर जेड एक्स एटी नामक होम कंप्यूटर के निर्माण का श्रेय किसे जाता है? तो वह जाता है सर क्लाइव सिंक्लेयर जी को। किसे जाता है? सर क्लाइव सिंक्लेयर को, ओके। अगले क्वेश्चन को आप जानें। तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों का मुख्य पुर्जा क्या था? यानी आपसे पूछा जा रहा है कि जो तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों का मुख्य पुर्जा क्या था? तो इंटीग्रेट सर्किट, इंटीग्रेटेड सर्किट। एक सीपीयू की क्षमता किसमें मापी जाती है? तो एम आई पी एस। एक सीपीयू की क्षमता जो मापी जाती है वह मापी जाती है एम आई पी एस में। हाई स्पीड मेमोरी को क्या कहते हैं? कैश मेमोरी। यानी हाई स्पीड मेमोरी को हम क्या कहते हैं? Cache memory. अगले क्वेश्चन को आप जानें। ए से जेड तक की की क्या कहलाती है? अल्फाबेटिकट, अल्फाबेटिकट की, यानी ए से जेड तक की की को हम क्या कहते हैं? अल्फाबेटिकट की कहते हैं। अगले क्वेश्चन को आप जान लें। पी एस टी एन का पुनरूप क्या है? इसे भी आप समझें। यहाँ आपसे फुल फॉर्म पूछा गया है, public switched telephone network. P S T N का फुल फॉर्म है पब्लिक स्विच्ड टेलीफोन नेटवर्क। पहला व्यावसायिक वायरस का क्या नाम था? तो ब्रेन वायरस। जो पहले व्यावसायिक वायरस थे उसका नाम जो था वो था ब्रेन वायरस। रेनट्रॉप्स किस प्रकार का वायरस है? ई एक्स ई और कॉम।
डीईएस का पूर्ण रूप क्या है? Data encryption standard. Data encryption standard जो है वो डीईएस का फुल रूप है। ओके, अगले क्वेश्चन को आप जान लें। एक टेराबाइट का मान कितना होता है? इसे भी आप गौर करें, एक टेराबाइट का मान कितना होता है? वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर गीगाबाइट, यानी एक टेराबाइट में कितना होता है? वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर गीगाबाइट होता है। पर्सनल कंप्यूटर के लिए प्रयुक्त होने वाला माइक्रो प्रोसेसर चिप क्या कहलाता है? इंटेल 8080, यानी पर्सनल कंप्यूटर के लिए प्रयुक्त होने वाला माइक्रो प्रोसेसर चिप जो है वो क्या कहलाता है? इंटेल 8080। मार्क फर्स्ट के निर्माता का क्या नाम था? होवार्ड एकेन, यानी जो मार्क फर्स्ट के निर्माता थे उनका नाम था होवार्ड एकेन। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर का काल क्या है? तो इसका काल जो था 1959 से 64 तक जो पीढ़ी था, जनरेशन था, वो सेकेंड जनरेशन पीढ़ी था। ओके ओके, आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।